सूर्य बंस में राम का जन्म होता है और चंद्र बंस में स्री कृष्ण का जन्म होता है लेकिन एक बिस्तिस बाद आपको बता हूँ सूर्य बंस में बिना यग्ग के किसी भी राजा महराजा के हां संतान नहीं होती और चंद्रबंस में बिना लड़ाई के बिना जगडे के किसी की साधी नहीं होटा चंद्रमा से लेके भगवान स्री किष्ण तक पहले लड़ाई और फिर जगाई भगवान स्री किष्ण के तुम्हारा जितने भी विवाय भए ना सब ऐसे ही भे साम के पांच बजे तक कोई पता नहीं और साड़े पांच बजे घर में बहुआ गई है सब ऐसे ही भे अराज सूरी बंस में जब दुनिया में महा प्रले होता है ना महा प्रले के बाद भगवान नारैन का प्राकट हुआ भगवान नारैन की नाभी से कमल का फूल निकला कमल के फूल से पितामा ब्रमाजी का प्राकट हुआ ब्रमाजी के पुत्र भए मरीजी मरीज के पुत्र भए कस्यब और कस्व जी महाराज के पुत्र भे भगवान सूरिय जहां से सूरिवंस प्रारंब होता है और इसी सूरिवंस में महान प्रतापी राजा राज अंब्रीस का जनम हुआ लाज सगर का जनम हुआ राजा भागीरत का जनम हुआ जो गंगाजी को प्रतवीपल लेकर किया है राजा भागीरत और कुसी सूरिवंस में राजा खटवांग महाराज दिर्गवाहू और चलते चलते एक समय सूरिवंस में आयो ध्याँ पुरी की मिट्टी पर सुरी बंस के एक राजा हुए जिनका नाम हुआ महराज दिलीबी राजा दिलीब का जन्म हुआ एक कता तो अध्यान से सुनिएगा क्योंकि जो कता में आपको सुना रहा हुना इसमें कुछ कता कुछ प्रसंग ऐसे भी है जो भागबत में नहीं लिखे हैं और रामाइन में भी नहीं लिखे हैं कुछ प्रसंग हम अलग-अलग जगे से लिका सुना रहे हैं आयो ध्याँ के राजा महराज दिलीब बने लेकिन सुरी बंस में इन नियम ही था इतनी जल्दी आसानी से किसी के हां संतान नहीं होती किसी के हां पुत्र नहीं होता अयो ध्याँ के राजा दिलीब के हां जब कोई पुत्र नहीं हुआ जब कोई संतान नहीं हुई न जब कोई पुत्र संतान नहीं हुआ तो महाराज दिलीप ने अपने गुर्देव से पूंचा कहा गुर्देव चौथापन आगया है गुढ़ापा आगया है हमारे हाँ कोई संतान नहीं है हमारे हाँ कोई कुट्र नहीं है आप तरपाकर के बताईए मिले कोई संतान कव होगी और होगी या नहीं होगी आप जरगताई है गुर्देव ने वसिष्ट मुनी ने विचार करके कहा कि राजन तुमारे हां संतान ना होने का एक विसेश कारण है एक मार तुमने रास्ते में चलती हुए एक गाय का अपमान किया था और उस गाय ने किरोध में आतर कि तुमको स्राप दिया था कि तुमें अपने राजा होने का बड़ा एहंकार है जब तक तुम एक साधर्ण आदमी की तरह गुव सेवा नहीं करोगे तब तक तुमने संतान ही रोगे तुमें संतान की प्राप्पी नहीं रोगे गुरुदेव ने कहा राजन तुमको स्राप लगा है और तुम्हें गुव स्राप के कारण गुव माता की सेवा करनी होगे जब तक गुव की सेवा नहीं करोगे तुम्तान तुम्हें पुत्र कुछ भी नहीं हो सकता राजा दिलीप ने उसी समय अपनी अयोध्या नगरी का त्यागन किया और अपनी पत्नी राणी सुदक्षणा राजा दिलीप की पत्नी का नाम था राणी सुदक्षणा और महाराज राजा दिलीप अपनी पत्नी राणी सुदक्षणा के साथ साधरन आदमे की तरह बेस धारन की और महराच चले जंगल की तरह गुर्देव की जो गाय थी ना जस गाय का नाम था नंदनी लाजा आज वो नंदनी नाम की गाय की सेवा जंगल में करने लगे नित्य प्रति महराच रोज उस गाय को जंगल में ले जाते हैं उस गाय को जंगल से गुमा करके लाते हैं गुमाता की रोज साम को आरती पूजा करते हैं जो दूद मिलता है वो गुर्देव को देकर सेवा में प्रसंद करते हैं राजा का रोज का नियम हो गया गुमाता की सेवा करना गुमाता की पूजा करना राजा को सेवा करते करते राजा को सेवा करते करते महानल बीस दिन हो गए जंगल में जोपड़ी बना करके रहते हैं जोपड़ी बना करके रहते हैं राजा ओडानी रोज नियम से गाय की घुमाता की सेवा घुमाता की पूजा करना नियम से आज 21 में दिन और 21 में दिन 21 में दिन जब राजा गाय को लेकर की जंगल में गए उस गव माता के मन में एक विचार आया वो तो चमतकारी गाय थी गुर्देव की नंदनी नाम की वो चमतकारी गाय उस गाय के मन में एक विचार आया कि राजा रोज हमको जंगल में लाता है घुमाने चराने के लिए राजा रोज हमारी सिवा करता है लेकिन आज जरा देखूं आज जरा देखूं राजा के मन में भाव क्या है अपने स्वारत के लिए तो कोई आदमे कुछ भी कर सकता है लेकिन कोई काम या तो स्वारत से होता है या अपने भाव से होता है तो देखें राजा के मन में भाव क्या है गव सिवा के परती कितना प्रेम है राजा के मन में गौ सिवा का भाव परिक्षन करने के लिए गाएं आज एक लिला एक माया रचाई जाई गाए घूम रही थी जंगल में ऐउधियापुरी के ऐउधियापुरी के जंगलों में जम है जा गाएं गूम रही थी उस गाए ने पीछे मुड़कर के देखा राजा देख तो नहीं रहा है और राजा की नजर बचते ही एक सेगिंड में पलत छपते ही महराज उस गाए ने अपनी माया से एक भेंग कर सिंग प्रकट कर दिया एक भेंग कर सिंग प्रकट कर दिया और वो सिंग गरजना करता हुआ दहार मारता हुआ वो सिंग तुरंत महराज उस गाए को अपने पंजी में दवा लिता है मारने के लिए वो गाए सेर की पंजी में दवी हुई है लमा रही है आवाज लगा रही है चिला रही है राजन मुझे बचाओ पूख़ा है तो महरा सूरी जर्ट्री खून खौल उठा राजा दिलीप नहीं से समय तलवान निकाली निकाल करके तलवार महरा दिलीप तौड़ पड़े ओस सेर को मारने के लिए जब उस सेर्ट को मारने के लिए हाथ बढ़ाया तो सिंग ने भी गरजना करती हुए तहा राजन खबरदार एक कदम भी अगर आगे बढ़ाया एक कदम भी अगर आगे बढ़ाया ना तो ये गाए हमारे पंजे में दभी हुई है अब भीस गाए के शरीर को भाट डालू ना तुम्हारे सामने और गाए का मा सखा करके अपनी भूंगो जालूगा ए राजन दिलीप आगे मत बढ़ना राजन दिलीप को लगा राजन दिलीप को लगा कि आगे बढ़ा अगर मैं बढ़कर के आगे गया तो ऐसा नहो कि ये सेर गाए को मा डाले राजन दिलीप ने तुरंत हाँ चोड़े हाँ तो जोड़कर कि कहा बले भीया है सिंगर हम सोरी बंसी छत्री ये कभी किसी के सामने जुकना नहीं जानते लेकिन आज एक गाए की प्राण बचाने के लिए हम तेरे सामने हाँ जोड़ते हैं ये सिंगर इस गाए को छोड़ दे तुन जो चाहे तुन जो कहे मैं करने को तयार हूँ लेकिन इस गाय को छोड़ दे हम सुरी बंसी छत्र ये प्रान त्याक सकते हैं लेकिन गाय की हत्या आँखों के सामने हम नहीं देख सकते हैं उस सिंग ने कहा कि राजम अपना समय खरा मत करे अरे लौट जाओ अपने घर बापिस इस गाय को तो अब मैं नहीं छोड़ूँगा तो कि ये तो मेरा सिकार है और हम अपने सिकार को कैसे छोड़ सकते हैं राजन इसलिए तुम बापिस लोट जाओ ये गाय तो अब नहीं बचेगी ये तो हमारा भोजन है हम तो इसका मास खाकरक अपने भूं गो जाएंगे राजन महरा बार बार राजा दिविप ने हाँ चोड़ फ्रोड़्य प्रोण किया सिंगद को लेकिन सिंग नहीं मांगा राजा को लगा ये सेर अब गाय को नहीं छोड़ेगा ये सेर अब गाय को नहीं छोड़ेगा राजा दिलीप को कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूं कैसे प्रान बचाऊं इस गाय कि महराज उसी समय सोरी बंसी छत्त्री महराज दिलीप ने अपने हाथ की तलवार को दूर फेंग दिया मैदान में फेंग दिया और जमीन में लेट गए और कहा कि है सिंग हम सोरी बंसी छत्री है आयो ध्यापुरी की राजगत्दी की सुगंदले के कहते हैं आयो ध्यापुरी की प्रजा का प्रजा की किसम खा करके कहता हूँ कि ना तो हाथ आगे बढ़ाऊंगा ना हत्यार उठाऊंगा तेरे को भूंक लगी है न तो मास ही खाना चाहता है न ले, मैं लेटा हूँ जमीन में मेरे सरीर में जितना मास निकले सारा खाले लेकिन इस गाय को छोड़ दे हम अपने प्राण को दे सकते हैं लेकिन गाय की हत्या आँखों के सामने तो नहीं देख सकते सिंग ने कहा राजन क्यों पागलपन कर रहे हो एक पसूर के लिए, एक जानवर के लिए तुम अपना कीमती सरीर क्यों मटाना चाहते हो राजन एक तुम लाजा हो, तुम संब्राट हो ऐसी तो कितनी गाय अपने गुरदेब को दे करके तुम प्रसंद कर सकते हो वह या क्यों प्राण त्यागना चाहते है एक पसूर के लिए, एक जानवर के लिए एक तुछ गाय के लिए, तुम अपना कीमती सरीर क्यों मटाना चाहते है राजा दिरीप ने कहा खबरदार सिख्यों एक गाए तेरी नजरों में एक पसू हो सकती है एक जानवर हो सकती है लेकिन हम भारत बरस के निबासी हम सोरी बंसी छत्रियत इस गाए को पसू नहीं इस गाए को जानवर नहीं इस गाए को हम मा का दरजा दिया करते हैं इसको हम मा की तरह पूजा करते हैं और जो अपनी मा की रख्षा ना कर पाए वो सक्षा प्रजा का पालक वो सक्षा छत्रिय नहीं हो सकता जो अपने धर्म को न निभा सके जो अपने मा की रख्षा ना कर सके जो गव माता को न बचा सके प्रजा की सिवा वो जनता को क्या बचाए राजा ने कहा कि हे सिंग हम प्राम त्याग सकते हैं लेकिन आँखों के सामने गाय की हथ्या नहीं देख सकते जमीन में पड़ी हुई वो गाय जब गुव माता के कानों में वो सब्द सुनाई पड़े अरे हम इस गाय को पसूँ नहीं इस गाय को हम मा का गरुजा दिया करते हैं इसको हम मा की तरह पुजा करते हैं सुनते ही माराज गुम माता की आखों से आसु पहपड़े एक सेकंड में पलक ठपकते ही महराज वो सेर तो गाइब हो गया माया का बनाया हुआ था जादू का बनाया सेर था वो सेर तो गाइब हो गया और उसी समय वो गाइब जमीन से उठकर के खड़ी हुई कहा राजन दिलीब उठो खड़े हो जाओ मैं तुम्हारी कव वक्ती से प्रसंद हो गई राजन धन्य हो तुम जैसे वीज धन्य हो तुम जैसे चत्री जो एक गाय के प्राण बचाने के लिए तुमने अपना कीमती सरीर भीदाव पर लगा दिया धन्य हो राजन हे राजन दिली हम तुम्हें वर्दान देते हैं आज तुम्हारे हम संतान नहीं है तुम्हारे हम पुत्र नहीं है तुम्हारा सूरी बंस दूबने वाला है सूरी बंस का सूरी अस्त होने वाला है लेकिन तुमने गाय के सिवा की है न तो ये गायत तुमको आसी बाद देती है ना जन, एक ऐसे पुत्र का जन्म होगा, तुम्हारे घर में एक ऐसे पुत्र का जन्म होगा, जो तीनो लोकों में विख्यात, जिसकी नाब का डंका तीनो लोकों में बजेगा, और एक दिन वो आएगा, जब स्वयम परब्रम्ह पर तुम्हारा सोरी बंस डूबेगा नहीं। हम तम्हें बर्दान देते हैं। तुम्हारे पुत्र के नाम पर ही तुम्हारे बंस का नाम अब आगे चलेगा। और महराज गुमाता के आसे बाद सिदाजा दिलीप के हाँ एक पुत्र हुआ जिनका नाम हुआ महराज रगु और अब रगु महराज ने इतना नाम इतना यस इतनी कीलती कमाई कि सूरी बंस का नाम तो बंद हो गया और सूरी बंस का ही दूसरा नाम हो गया रगु बंस बोल ये त्रेता युकी है और कहां की है अयुद्या की कता है लेकिन एक बहुत अच्छी बात मैं आपको बताऊंगा हमारे भारत में एक और अयुद्या है अयुद्या एक नहीं है अयुद्या दो है और दो अयुद्या कौन सी है एक आयोध्या है हमारे बंदेल खंड की भूमी पर एक आयोध्या हमारे बंदेल खंड की भूमी पर भी है जिसका नाम है स्री ओरसाधाम जो कथा आपने पहले सुनी ये तो त्रेता युक्षी है लेकिन इसी कल जुक की कथा सुनिए इसी कल जुग में हमारे और्चा में इस भुंदेल खंड की मिट्टी पर भी महराज ऐसे ऐसे छत्रियों ने जनम लिया भुंदेल खंड की अयुद्ध्या और्चा की भूमी पर एक राजा जनमें और महाराज पायुद्धा के राजा वो बंदेला चत्रिय जा रहे थे घोडे पर बैट करके सेर करने के लिए और चांसे थोड़ी दूर आग तो सब जानते होंगे खेल और चांसे थोड़ी दूर निवाडी के आगे गर कुंडार गर कुंडार तो देखा होगा ना गर कुंडार अथ वहां गर कुंडार महोस होता है खंगार चत्रिय महाराजा खेच सिंग कि इस समुर्टी में वहां पर मिला बहुत बद बना मिला उपर उस सम ए שמना आयते हैं तो महाराज औरचा की राजा गड़ कुंडार के अपने दूसरे किले में दूसरे गड़ में घूमने के लिए जा रहे थे औरचा से चल करके आये घोड़े पर बैठ करके सत्त कता बता रहा हूं आपको बंदेल घंड़ की आज से कुछ साल पहले की बात है घोड़े पर बैठे महाराज औरचा के महाराजा जा रहे थे गड़ कुंडार घूमने के लिए और गड़ कुंडार से पहले ही जब पहले काफी बड़ा जंगल था तो नहीं है महराज उस जंगल से जब महराज निकल रहे थे और्चा नरेस तो निकलते ही जंगल में उन्होंने क्या देखा जिस रास्ते से जा रहे थे उस रास्ते के बगल में जाडियों में एक गाए के रोने की एक गाय के कराहने की गाय के रमाने की आवास सुनाई पड़ी महराज एक गाय के रमाने की आवास सुनाई पड़ी ओरशा नरेस बंदेला छत्रिय महराज को लगा कि हमारे होते हुए गाय की आखों में असू अरे हमारे राज्च में गाय की उपर अत्या चार तुरंत घोडे से उतरे तुरंत घोडे से उतर करके महाराज जब जा करके देखा तो एक सेर एक सेर गाय को अपने पंजे में दवाए हुए है मारने के लिए और वो गाय जट पटा रही है बचने के लिए निकलने के लिए लेकिंगे महाराज गाए तो सेर के बंज़े से कैसे बसकती है सेर के सरीर के उपर महाराज सेर के बंजों के निसान बन गए खूर बहने लगा थोड़ा-थोड़ा महाराज ओर्चा मरेश महाराज को लगा कि हम अपने प्रांग के आग सकते हैं लेकिन गाय की हत्या नहीं होने देंगे आख्यों के सामने महराजा उल्चा धीस उठाई तलवार तलवार लेकर कि महराज तोड़ पड़े सिंग को मरने की दिया जैसे सेर की उपर बार किया महराज राजा ने उसी समय सिंग ने गाय को तो छोड़ा गाय को छोड़ा गरजना करता हुआ महाराज राजा की उपर बार कर दिया राजा की उपर बार कर दिया गाय के तुरंट वहां से उठ करके जैसे जैसे करके महाराज वो गाय के भाग निकली लेकिन राजा का और सिंग का भेंकरियत होता रहा राजा कुछ देर तक लड़ते रहे लेकिन देखे माराज ये बंदेल खंड के इस बीरों की कथा बंदेल खंड की बंदेला चत्रियों की वीरगा था माराज राजा की तलवार पड़ी सिंग की गरदन पर सिंग की गरदल पर तलबार पड़ी महराज उसी समय सिंग गायल हो गया और सेर के प्राण निकल गए लेकिन मरते मरते सिंग ने जैसे राजा के उपर बार किया तो महरा सेर की लंबे लंबे वो नाखून राजा के गले में लग गए और राजा के गले में लग जाने के कारण महराज ओर्चा नरेश के प्राण में कल दे राजा ने प्राण त्याग दियो उसी जगे पर सेर को भी मार दिया और सेर ने राजा को भी मार दिया लेकिन एक गाय की प्राण बचा लिया एक गाय के प्राण बचा लिए महराज राजा ने ये बुंदेल खंड की जो भूमी है ऐसे बीरों की भूमी है महराज जहां जिस मिट्टी पर एक ऐसे भी बीर जन्मे है जनोंने एक गाय को बचाने के लिए अपने प्राणों की बली चड़ा दी लेकिन गाय की हत्या नहीं होने दी हमको गर्ब होना चाहिए इस बात पर हमको गर्ब होना चाहिए इस बात पर महराज कि सबसे पहले तो हम उस भारफ प्रेस के निवासी हैं सबसे पहले तो महराज हम उस भारफ प्रेस के निवासी हैं भारत देस में भी हम लोग भूंदेल-खंड के निवासी हैं। सो भूंदेUSE खंड के निवासी हैं, जुसे भूंदेल-खंड की मिट्टी की महमाओ पूरी भारत में घाई जाती है। आढ़ भारत की किसी भी पूनि drown़े में छरे जाए कि वसितना कहिए जोग को जोट करके प्रणाम करेंगे इसलिए लोग कहते हैं हम जाते हैं पूरी भारत में जगे जगे बले हम राजस्थान में रहते हूं कुछ लोग हमको राजस्थान का समझते हैं कई जगे लेकिन लोग लोग कहते हैं कि हम दंडी हैं पाखंडी हैं हम घमंडी हैं लेकिन ना तो हम दंडी हैं ना पाखंडी हैं ना घमंडी हैं और घमंड है भी ना तो इस बात का ये आखर में हम बुंदेल खंडी हैं गमंड है भी तो इस बात का ये आखर में हम बुंदेल खंडी हैं एक बार बंदेल खंड के बीरों के लिए जोरदार तालियां उन बंदेल खंड के बीरों के लिए जनों ने भारत की मिट्टी पर बंदेल खंड का परजम नहरा दिया ऐसी माटी ना भारत के खंड खंड में ऐसी माटी ना भारत के खंड खंड में जनम दईयों के खाता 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 खंड खंड में एसी मार्टीन, एसी मार्टीन, एसी मार्टीन, भारत के खंड़ करें